वेलकम फ्रेंड्स मीर अविंद्र आज अपन एट सेंड़ मैथेमेटिक साथ सेवन चैप्टर है वेरियेशन यह ते प्रैक्टिस इच सेवन पॉइंट वन अब्यासना रहा हूँ इते थोड़ा सो कॉंसेप्ट आजी लक्षा दिया मंझे तुम्हाला सम स्वाल करने इजी होई दस्टेट्मेंट एक्स अंड वाई आर इन दे सेम प्रपॉर्शन कैन बी रिटेन एज एक्स अंड वाई आर इन डायरेक्ट वेरियेशन ओक्या मंझे जावेड़ी अपले एकस प्रपॉर्शन मा जया जैने वाई एखला सेम प्रपॉर्शन मा इसथि मिजअ एक्स छी वेल्यू गरो जहली तर याठुपर पर ग्रोध। realization क gef Weight एक्स अल्फा वाइए उकीज गिरिक लेट रहे डिलेच नहीं पर द्लेयर करना था है आपन हो आपर के वापर भातोर सिंब blankets आपन आंलेग एक्स आलफा वाई अन्हीं है एक्वेशन फ़ाम मजे कसलें तो आपर X is equal to KY हे learnt है वाइचे तर इते के जो है ना K constant आए X ची value जर ग्रो जली तर Y ची value पर ग्रो होते पर in multiplication with the K तो हे उड़े लक्षा दा लगना तुमच्या तर आपला sum solve करना easy होता चलो, अथा practice state 7.1 मदला आपन first question भोगया First question का आपला Write the following statement using the symbol of variation यह काईच कारा है जने फक्त symbol of variation वापला आपला statement लाएचे तर circumference of a circle is directly proportional to its radius radius ला आपन R हे symbol दे ले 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 तर किती ही जे आपला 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 जो Greek letter होता alpha तो यूज कारा है जा मही दे ले जे ले जे C alpha R आता second बगा का है consumption of a petrol L in a car and distance traveled by that car D are in a direct variation तो इते L अने D है direct variation मदे L alpha D अग्दी इजी है चला question 2 पाहुआ था पन question 2 का है complete the following table considering that the cost of apples and their numbers are in a direct variation आता इते बगा जासा apple ज़र अप्याल एक आपल ची प्राइज रे एट रुपीज आहे तो आता दोन apple ची प्राइज शींड उला भनजे जसी cost apple चान बड़ाज जातो तो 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 ची cost of that apple बड़ाज जाती आते अपल आते है आते एला इते डार्क्ट variation okay माइ इते बगाई थे टेबल दिलेला अपलेगा नमबर of apples आपन एक सिंबल दिलेला है अनी अप्लिज अप्लिज प्राइज नियुक्त प्राइस यह टाहिप फॉर एप्लिज प्राइस थे टो ए तो आपना बाकी चाहली आ प्लिज फाहिए तरफाइस थे आपना एक्स अल्फा वाई मां जा सिंबलिक फॉर्म मद आसली हो जोकतु कि नहीं है equation मदे given है अपना यह खोल्फा यह आपना इसके कर नहीं और यह हो नहीं कि एक्वेशिन हो टो को गवाए एक्वेशिन जाल के हा कॉंस्टन यहाशले है इस आपना बोब न एक्स इस इक्लों फोब एक्ट पाय। यहां पाण है यहां अध्यापन है अपंड तक हो का झालो न 2 एक्ट to K8 म נ currentset 1 upon 8 तो हेका 9 constant of variation अपने एक द्धि एकिवेशन महते ती वैली टाकली ऒर ऐखेशन में एकसी भाली माहँची टाकली तो फाली यची में जीए 5 में त inland च THEREền Pacific टीकों half अबने मोंहाने क्यान खूना researching मा अट्री आपती इंटीकक इंटीक इंटीकक नने मक्तेवीच जी जा जा सेहने मेंक्ञें स्क बाक्षीटिवाल गाशर सेवत कुने फिंडीकक कि खुल पिंक template 6 १ आGER हे जाता 17 मंझे 8 वर्क यह ना मुल्टिप्ला हो ना 12 बरो 8 x 12 96 मंझे y ची वाल्यू की थी आलिया 96 आणि वेन y is equal to 160 मा x is equal to 1 upon 8 into 160 मा 8 ने 160 ला डिवाड के ला answer तो 20 मंझे x ची वाल्यू की थी आपले 20 हे थे आपने अपना टेबल फिलब के लिए लाई थे जर y ची वाल्यू 56 असल ते x ची वाल्यू 7 आहे x ची वाल्यू 12 असल तर y ची वाल्यू 96 आहे आणि y ची वाल्यू 160 असल ते x ची वाल्यू 20 आहे चलो थे थर्ड क्विश्यन भूग वाता पन क्विश्यन थर्ड का है कि if m α n and when α n मन्झे का है m varies n okay varies in the same proportion तो M ची वाल्यू कीति है 144, 154 है और N ची वाल्यू 7 है, तर find the value of M when N is 14, okay, मा आपने काया कर रहे हैं, M अल्फा N है गीवन आहे, M is in direct proportion with the N, मा अब लगा, equation कर रहे हैं, M is equal to K N, okay, यह यह K constant है, मा आता M ची और N ची वाल्यू टाको है, माझे K ची वाल्यू find out करते हैं, तो when M is equal to 154, and N is equal to 7, मा M ची वाल्यू 154 टाकली, is equal to K into 7, मा 7 अपो K ची वाल्यू find out करते हैं, मा के रहे हैं, मा 154 अपो 7 कीति होता है, तो 22, तो constant of the variation काया है, 22, K ची वाल्यू 22, मा अपन कहीं कारा हैं, मा फाल्य प्लाइन सेकल काया है, तो M is equal to 22N, यह प्लाइन काया है, जा यह अपन ही, काया है, 400 माल्यू इक्वेशन अफ़ रिएशन में गमा ला गल्यू था अपन N ची वेल्यू 14 तो M ची वाल्यू कायी में पहो गया, तो M ची वेल्यू The value of m is 308, okay? आता fourth question, fourth question मते काया, table दिलेला है परता हम लेला, if the, if n varies directly as m, complete the following table, okay? तर m varies directly as n, मन्जे काया, तर, इते बगा, n alpha m, okay? तर n alpha m लियाचे इते, हे given equation मते, तर n is equal to k into m, k is a constant, तर, आता, well, n is equal to 12, m is 3, आता हम लेले, परेले, परेले सदे लेक्वेशन मते के, n ची वेल्यू दिलेक्वेशन मते के 12, m ची वेल्यू 3 है, तर, m ची वेल्यू 3 है, आता हम काया करूए, या वेल्यू ज अपन टाकोया, equation मते है, 12 is equal to k into 3, k ची वेल्यू 5 आट करें, 3 अपोजिट साइड लाबातरों, 12 upon 3 is equal to 4, बंजिये, आपले अपला, variation चो constant काया मेला लेले, तर, 4 मेला लेले, k ची वेल्यू की थिये 4 है, तर, आता ही value अपन, equation मते टाको आनी, equation of variation find out करूँ, बंजिये, n is equal to k, 4 into m, is the equation of variation, अपले, equation of variation मेला लेले, मा अपन अपले, m न ची वेल्यू यूज करूँ, अपोजिट वेल्यू आपन फाइड लेले, मा इता ही आपन बोग्या, when m is equal to 6.5, तर, मा अपले, equation of variation है, n is equal to k into m, तर, मा 4 into 65, 6.5 लेलेले, 4 into 6.5 चाहा, अपन फाइड लेले, 26, मा अपन फाइड लेले, 26, when n is equal to 28, मा अपन फाइड लेले, 28 is equal to 4 into m, m ची वेल्यू 5 लेले, 4 ले आपोजिट साइड ले डाका, मा जे 28 अपन 4 हो, 28 अपन 4 चाहा, 7, m ची वेल्यू 7 आहे, अदि when m is equal to 1.25, तर, मा n is equal to k into m, 25, या वैल्यू आपन आथा, टेबल में फिल अपन खुरिया था, बग्रा, when m is equal to 6.5, n ची वेल्यू कि थे 26, when m is equal to 28, n is equal to 28, m ची वेल्यू कि थे 7, अदि when m is equal to 1.25, n ची वेल्यू कि थे 5, okay, so the next question पोगा थापन, question 5, तो y varies directly as the square root of x, when x is 16, y is 24, find the constant of a variation, and the equation, the variation, इते आपने ला काई values, फाइवाल ने करेचे, तो तो constant of variation, equation of variation का रहाईचे, पर इते एक लग्षा या, इते काई दे लेले, y varies directly as the square root of x, इते फर्स टाइम आपने लेला square root of x आ लेला है, अचे आपने लेला y varies directly as x होता हो, तो आपने लेला यही हो, तो ही तो square root of x है, यहला फक्तमी underline के लेए, वेला लग्षा दे लाक्षा देया, मा इते आपने अचे, symbolic form मे लेला का लेला है, y alpha square root of x, OK, OK, square root of x, अदे लेला equation मादी, है लग्षा देबा, मा आते माल साँगा, y is equal to k into root x है इचम मते k को नहीं constant है है आपले equation of variation बना आता है चाहा तब लेला value find out करेचा मा इते बगा x is equal to 16 and y is equal to 24 या value अपन या equation में टाक हुए 24 is equal to k into root 16 अधर root 16 ले आपन 4 बन लिए उचकता किन है मा अपने लेला k ची value find out करेचे 24 upon 4 is equal to 6 मा अपने लेला constant of variation का है में लेला है k is equal to 6 आपने के ची जी वैल्यू है ति आपने equation में टाक हुए y is equal to 6 into root x is the equation of the variation किती इजी होता हुए फ़क्त root x वर्ती लग्षा ठावाई होता आपने लेला question में रूट x आपने लेला इन कार्णिस अटी मजूर आपने लेला होते तरना जी मजूरी दिलेला है तरहा है गनी तस्त्ता आरे If the remuneration of 4 laborers is Rs. 1000, find the remuneration of 17 laborers 4 लोकांचा मज़ूरी जर्थ 1000 रुपया है, तर 17 लोकांची किते हैं ते find out करा Let the remuneration be R and the number of laborers be N लेबरर चाजो number है न हा अक्षर अपरले, remuneration चाटी R तुम्ही कोंटी अक्षर वापरूच अपता है, पर remuneration चा आर गेतला है, न नमबर चा एन गेतला है मद देन R alpha N, हे symbolic form दला कारण हे दोने डायरेक वेरेशन मद याज, हे गीवन हाही मद एक्वेशन का होना ही ते बगा, R is equal to K N, अहीते K हा constant हाही मद एक्वेशन मद एक इंफरमेशन दिलिए, कि नमबर लेबर चाटी असल ते रेमनेशन था थाउजन असल था, वेन N is equal to 4, R is equal to 1000 ही value अपलाए, अपलाए, नमें टाकू, था, 1000 is equal to K into 4, मा 4 opposite side गेलाया, कि ची वे फाइंट एक्वेशन में टाकू, R is equal to 250 सेल07 off the variation Gn then n value sadad Kirti इस दार माँ सब्सक्तुटुटुट 250 मित्रान्नों जर तुम्हाला विडियो आवर्ड लसेल थे नख्या विडियो लाइक कर आणि अपला चैनल ला सब्सक्राइब कुरूं बेल आ कर दाब मन्जी इतुन पुड़ी जेमी विडियो बनोते तो नोटिफिकेशन तुम्हाला मेल आनि वेडिया में तुम्हाला ते वीडियो पहते हैं धन्यवाद